अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. तो आज हम बनाएंगे ये मज़ेदार सी क्रिस्पी सी chicken patties with homemade puff pastry. बहुत ही मज़े की, बहुत ही परफेक्ट chicken patties बनती हैं, जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि इसमें कितनी लेयर्स हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चिकन की स्टफिंग तैयार करने के लिए फ्राइंग पैन में डालेंगे तीन से चार खाने के चम्मच ऑयल। इसमें शामिल करेंगे एक चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके अलावा साथ ही इसमें जाएगा दो सौ ग्राम चिकन का कीमा। तो मीडियम फ्लेम पर अब इसको हम पकाएंगे जब तक कि कीमे का कलर चेंज हो जाए। तो कलर चेंज होने के बाद चिकन के कीमे को इस तरह से पैन में एक साइड पर लगा देंगे। अब इस तरह से जो स्पेस हमने पैन में खाली की है उसमें डाल देंगे एक खाने का चम्मच मैदा और इसको फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर चिकन में से ऑयल निकल आया है तो इसी ऑयल में इसको हम फ्राई कर लेंगे। अगर ऑयल ना हो तो फिर आप थोड़ा सा ऑयल मज़ीद इसमें शामिल कर सकते हैं। मैदे को फ्राई करने के बाद इन दोनों को मिक्स कर लेंगे और अब इसमें शामिल करेंगे एक छोटे साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ प्याज। साथ ही इसमें जाएंगे कुछ स्पाइसेस, आधा चाय का चम्मच भुना और कुटा हुआ ज़ीरा, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और हस्ब ज़ायका इसमें शामिल करेंगे नमक। स्पाइसेस कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो अब इनको भी हम दो तीन मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर, ताकि स्पाइसेस का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और प्याज भी थोड़े से पक जाए, ट्रांसपेरेंट हो जाए। तो चिकन में क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए इसमें शामिल कर देंगे आधा कप दूध और थोड़ी सी देर के लिए इसको पकाएंगे ताकि दूध भी इसमें थोड़ा सा ड्राई हो जाए और इसका टेक्सचर क्रीमी सा हो जाए। तो बस इस तरह का चिकन हमें चाहिए। यहाँ पर हमारी स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको एक साइड पर रख देंगे। और नेक्स्ट अब हमें ज़रूरत होगी पफ पेस्ट्री की। और ये पफ पेस्ट्री वही पफ पेस्ट्री है जो मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बनाई थी। इसकी रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। बहुत सारी टिप्स के साथ इस रेसिपी को मैंने शेयर किया है, जिसकी वजह से आप देखें पफ पेस्ट्री बिल्कुल परफेक्ट, फ्लेकी और बहुत ही खस्ता तैयार हुई है। तो पफ पेस्ट्री को बेलने के बाद इस तरह से एक कटर की मदद से इसकी कटिंग कर लेंगे। राउंड या स्क्वायर आप किसी भी शेप में पैटीज़ तैयार कर सकते हैं। तो एक्स्ट्रा पफ पेस्ट्री को हटाकर पफ पेस्ट्री के स्क्वायर्स को हम एक बेकिंग ट्रे में रख लेंगे और हर स्क्वायर के सेंटर में इस तरह से एक चम्मच की मदद से थोड़ी सी मेयोनीज लगा देंगे। इसके ऊपर चिकन की स्टफिंग रखेंगे और पफ पेस्ट्री के दूसरे स्क्वायर से इसको कवर कर देंगे। इसके बाद इस तरह से छोटे साइज़ की एक बॉटल का ढक्कन लेंगे जिसके एजेस शार्प ना हो और इस ढक्कन की मदद से सेंटर से इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि पफ पेस्ट्री की दोनों लेयर्स अच्छे से स्टिक हो जाएं।
अब एक अंडे को अच्छे से फेंट कर इन chicken patties के ऊपर लगा देंगे। बेक होने के बाद इसी अंडे की वजह से इनके ऊपर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आएगा। और अंडा लगाने के बाद अब इसके ऊपर हम इस तरह से थोड़ी सी कलौंजी स्प्रिंकल कर देंगे। इसके बाद अब इन्हें हम करेंगे बेक। प्री हीटेड अवन में 200 सेल्सियस पर तकरीबन इनको 20 से 25 मिनट के लिए बेक करेंगे। तो लीजिए हमारी परफेक्ट खस्ता, क्रिस्पी और फ्लेकी chicken patties तैयार हैं। देखें कितनी लेयर्स वाली chicken patties तैयार हुई हैं। पफ पेस्ट्री की रेसिपी को भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। तो जाते जाते वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। रेसिपी को ट्राई करें तो अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।